विधानसभा की चुनाव की डुगडुगी बज चुकी है और सभी राजनीतिक दल अपना दमखम और पार्टी का पार्टी के का जनाधार बढ़ाने के लिए जो है मैदान में उतर, उतर मैदान में उतर चुके हैं। और हम इस वक्त हैं डुमरियागंज विधानसभा सीट पर, जो सिद्धार्थ नगर की सीट है, और वहां से राघवे राघवेंद्र सिंह यहां से विधायक हैं, बीजेपी के हिंदू युवा वाहिनी के नेता हैं। और समाजवादी पार्टी की तरफ से समाजवादी पार्टी का जनाधार बढ़ाने के मकसद से जो है राम कुमार यादव उर्फ चिंकू यादव जो है अपने काफिले के साथ समाजवादी पार्टी को मजबूत करने के लिए डुमरियागंज सीट पर उन्होंने जनसंपर्क अभियान तेज कर दिया है। उन्हीं से जानते हैं कि आखिर किस आधार पर इस बार बीजेपी को समाजवादी पार्टी शिकस्त देगी।
पहले तो आपको और आपके चैनल को, आपके साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद कि आप डुमरियागंज की हालचाल को प्रदेश से लेके देश स्तर पर लोगों को बताने के लिए आए, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। समाजवादी पार्टी इस मुद्दे पे चुनाव लड़ रही है कि आज जनता त्राहि त्राहि महंगाई से परेशान है, जनता एकदम अकुलाई हुई है। और ये जो बीजेपी के लोगों ने जुमलेबाजी की थी जनता के साथ कि हमारी सरकार बनाओ, हम पंद्रह लाख रुपए आपके खाते में भेजेंगे, हमारी सरकार बनाओ, हम किसानों की आय दो दो गुनी करेंगे, हमारी सरकार बनाओ, हम नौजवानों को दो करोड़ प्रत्येक साल रोजगार देंगे, हमारी सरकार बनाओ, हम महंगाई को कम करेंगे। यहाँ जनता खड़ी है, पूछ लो महंगाई चार गुना ज़्यादा बढ़ गई कि नहीं बढ़ गई। जो यूरिया हमारी सरकार में दो सौ पैंसठ रुपये में मिल, मिला करता था, आज उसकी उसी यूरिया की बोरी की कीमत और जिसमें पाँच किलो यूरिया की खाद कम हो गई, और आज किसान मारा मारा फिर रहा है, किसान को खाद नहीं मिल रही है और कहीं व्यापारी गोदाम में रखा है डंप करके तो साढ़े चार सौ पाँच सौ में बेचने का काम कर रहा है। किसान मजबूर होकर के, लाचार होकर के खाद को खरीदने के लिए, अपने खेत में डालने के लिए, और किसी तरीके से वो खाद पा रहा है, पानी चला रहा है, मेहनत से करके अपने खेत को सींच रहा है। उसके बाद योगी जी के सांड छूटे हैं, वो सांड भी उसको चरने का काम कर रहे हैं। तो किसान ना खुशहाल है, ना नौजवान खुशहाल है, ना आम आदमी खुशहाल है। आज सब परेशान है और इसी को लेकर के हम लोग जनता के बीच में उतरे हैं। आने वाले दिन में हमें पूर्ण भरोसा है अपनी जनता पे कि भारतीय जनता पार्टी की जो जुमला थी उसको मुंहतोड़ जवाब देने का काम करेगी।
चिंकू जी, बड़ा सवाल उठता है, यहाँ के बीजेपी के विधायक हैं राघवेंद्र सिंह और बीजेपी जो है नारा दे रही है कि सबका साथ उन्होंने किया, सबका विकास किया, तो आप जनसंपर्क में निकले हैं और जनता के बीच जा रहे हैं, तो जनता की क्या वो मिल रही है, रुझान किस तरफ मिल रहा है?
अभी आप जिस सड़क से, शाहपुर से जिस सड़क से आप आए हैं, वो सड़क हमारे सरकार की देन है। हमारे सरकार ने पैसा वो मुक्त कर दिया था, कुछ काम शुरू हो गए थे, उसके बाद सूचना लग गई थी, हमारी सरकार चली गई, उसको रोक दिया गया, बाद में बनवाया गया। आप गांव के सड़कों का हाल देख लीजिए, आपको ये नहीं पता चलेगा कि सड़क गड्ढे में है कि गड्ढा सड़क में है। आए दिन लोग उस गड्ढे में गिर रहे हैं, किसी का हाथ फ्रैक्चर हो रहा है तो किसी का पैर फ्रैक्चर हो रहा है। ये सरकार, मैं फिर आपसे कह रहा हूँ, केवल और केवल चंद उद्योगपतियों की सरकार है, कारपोरेट घरानों की सरकार है। और यहाँ के जहाँ तक विधायक की बात है, यहाँ के विधायक ने नारा तो दिया सबका साथ सबका विकास, नारा तो दिया सबका साथ सबका विकास, लेकिन ये जनता जानती है कि वो गोरखपुर से चल के आए थे डुमरिया में जब, तो एक टूटी कमांडर से चल के आए थे। आज देख लीजिए आप, दर्जनों लग्जरी गाड़ियाँ, फॉर्चूनर हो, इंडीवर हो, सफारी हो, स्कॉर्पियो हो, कोई गाड़ी नहीं बची है। डुमरियागंज में करोड़ों करोड़ की उन्होंने ज़मीन को खरीदा है। डुमरियागंज में बड़ा स्कूल बनवाने का काम किया, वो पैसा कहाँ से आया है? यही सबका साथ सबका विकास। जनता आज महंगाई से डीजल हो, पेट्रोल हो, रसोई गैस हो, आपने देखा कि जब इनकी जो लोग पांच राज्यों में जो चुनाव था, उसमें जब उपचुनाव में हारे ये सब, तो उससे डर के वजह से जल्दी से जल्दी बारह रुपया डीजल और बारह रुपया पेट्रोल को कम करने का काम किया।
चिंकू जी, एक बड़ा सवाल उठता है, निज़ाम कितने भी बदले लेकिन हालात डुमरियागंज के जस के तस पड़े हैं।
आप यहाँ जनता खड़ी है, मैं आपको भरोसा देता हूँ कि पूरे इलाके में किसी गांव में आप चले जाइए, जिस गांव में 2012 से लेके 2017 तक जब मेरी सरकार थी, मेरी पत्नी पूजा यादव जिला पंचायत अध्यक्ष थी, आप पता लगा लीजिए कोई गांव ऐसा नहीं बचेगा, पूर्वा हो सकता है बचा बचा बच गया हो, जिसमें हमने CC road, interlocking, pitch road, नाली, खड़ंजा करने का काम ना किया हो। यहाँ जनता गवाह है।
अगर सपा सरकार फिर दोबारा आती है तो फिर आपकी आप क्या करोगे डुमरियागंज के लिए?
सपा सरकार आती नहीं है, जनता के आशीर्वाद से आ गई है। प्रचंड बहुमत की सरकार उत्तर प्रदेश में जनता के आशीर्वाद से, दुआ से आ गई है। और मैं आपको बता रहा हूं, जिस दिन चुनाव हुआ और यहाँ के जनता ने हमें आशीर्वाद दिया, तो मैं डुमरियागंज को पूरे उत्तर प्रदेश में एक मॉडल विधानसभा बना के ना दिखाऊंगा तो फिर मैं डुमरिया में चुनाव नहीं लड़ूंगा।
तो ये दावे हैं इनके और कि चिंकू यादव के कि सपा सरकार बनती है तो किस तरह से डुमरियागंज को जो है आदर्श विधानसभा बनाएंगे। समर्थक भी हैं, जो नारेबाजी का दौर भी चल रहा है, समर्थक हैं समाजवादी पार्टी के, उन्हीं से जानते हैं, समर्थकों से जानते हैं कि आखिर सपा सरकार ही क्यों डुमरियागंज में। आप बताइए, क्या नाम आपका?
विजय मिश्रा मेरा नाम है।
क्या मानते हैं कि सपा सरकार ही क्यों?
अच्छी है।
विकास के रास्ते पे है।
आप बताइए, आपसे जानना चाहते हैं, क्या नाम आपका?
मेरा नाम धर्मेंद्र मिश्रा है।
धर्मेंद्र जी, आपसे जानना चाहते हैं कि समाजवादी पार्टी की सरकार के समर्थन में आप यहाँ पर खड़े हैं, क्या वजह मानते हैं?
समाजवादी सरकार हर मामले में अच्छी है। सबसे बड़ा मामला है रोज़गार का। हम युवाओं के लिए रोज़गार का सबसे बड़ा मामला है और समाजवादी बोलते कम है, काम ज़्यादा करते हैं और भाजपा सरकार काम करती, काम कम करती है, बोलती ज़्यादा है। अभी कल योगी जी ने कहा है कि हमने एक लाख पचहत्तर हज़ार शिक्षकों की भर्तियाँ की, एक लाख सैंतीस हज़ार शिक्षा मित्रों का समायोजन निरस्त किया था, वो भर्ती पाँच सालों में नहीं पूरी कर पाया आज तक। नई भर्ती तो छोड़िए, एक लाख सैंतीस हज़ार शिक्षा मित्रों के समायोजन निरस्त होने वाली भर्ती में भी अभी एक लाख दस हज़ार भर्ती कर पाए हैं। उसमें भी इतना करप्शन, बहुत सारा करप्शन किया। उस करप्शन के बारे में क्या बताऊं, माननीय अखिलेश यादव जी ने बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस प्राइमरी में भर्ती की थी, उनतीस हज़ार सात सौ पैंसठ जूनियर में की थी, सोलह हज़ार दूसरे दूसरे साल की, तीसरे साल पंद्रह हज़ार की, चौथे साल में एक लाख सैंतीस हज़ार शिक्षा मित्रों का समायोजन किया, पैंतालीस सौ उर्दू टीचर की भर्ती की, एक बार पैंतीस सौ उर्दू टीचर की भर्ती की और बारह हज़ार आठ सौ पच्चीस की आधी भर्तियां पूरी हो चुकी। आधा इन्हीं के भाजपा के नेताओं द्वारा वो भर्ती फंसाई गई है, जिसमें आधे लड़के उस काउंसलिंग के लिए दौड़ रहे हैं। तो इस तरीके से अखिलेश जी ने काम किया है, विकास किया है। भाजपा वाले केवल अपनी बातें करते हैं कि हमने ये किया वो किया, कुछ नहीं इन्होंने किया। जो अभ्यर्थी है उससे पूछिए कि अभ्यर्थी आज कहाँ पे खड़ा है।
तो जो अभ्यर्थी हैं उनका रुझान किस तरफ है?
अभ्यर्थियों का रुझान सपा की तरफ है। हम इस बार अखिलेश यादव जी को ला रहे हैं और इसका बिगुल बच चुका है। और पूरे प्रदेश में आप कहीं भी जाएं, अखिलेश जी जहां भी जाते हैं, युवाओं, हमारे यहाँ लगभग 60 परसेंट युवा हैं और उत्तर प्रदेश की जनता एकदम से मन बना चुकी है कि अखिलेश जी को अब की बार मुख्यमंत्री पे बैठाना, मुख्यमंत्री के पद।
तो शिक्षक अभ्यर्थी जो हैं उनके उनकी भी लालसा है कि उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार आए। और ये लोग हैं लाल टोपी वाले, हम लाल टोपी के समर्थन में क्यों आ रहे हैं इन्हीं से पूछते हैं। क्या बात है, लाल टोपी के समर्थन में आप लोग क्यों उतर पड़े हैं मैदान में?
इसलिए पड़े हैं कि अखिलेश जी से अच्छा कोई लीडर उत्तर प्रदेश में है ही नहीं और ना हो सकता है और ना आएगा। अगर है तो सिर्फ अखिलेश यादव हैं और हम हम लोग फुल समर्थन अखिलेश यादव जी का ही कर रहे हैं।
तो नौजवानों के लिए क्या सोचते हैं, सपा सरकार कैसी रहेगी और बीजेपी सरकार कैसी रहेगी?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने सिर्फ जुमलेबाजी की है और हमारी सरकार जो उत्तर प्रदेश में, इससे पहले पूर्व में उत्तर प्रदेश में जो अखिलेश यादव जी की सरकार रही है, समाजवादी सरकार ने युवाओं के लिए करके दिखाया है, जुमलेबाजी नहीं करती है समाजवादी पार्टी। इस वजह से हम लोग समाजवादी पार्टी के समर्थन में हैं।
सीनियर सिटीजन भी हमारे साथ, उनसे जानने की कोशिश करते हैं आखिर सपा सपा का जो है ये वो है वो टैग इन्होंने क्यों लगाया और समाजवादी पार्टी के पक्ष में सीनियर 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 सिटीजन जो है डुमरियागंज के क्या कहते हैं?
इसलिए कि समाज समाजवादी पार्टी ही एकमात्र विकल्प है विकास के लिए।
भाजपा ने सिर्फ नाम बदलने का काम किया है। सारी सरकार योजनाएं हमारी समाजवादी पार्टी की, नाम बदला है केवल भाजपा ने, कोई काम नहीं किया है।
आप बताइए, आप क्या मानते हैं?
सही है, भाजपा सिर्फ नफरत फैलाती है। अखिलेश यादव जी पढ़े लिखे व्यक्ति हैं जो हर धर्म को मिला के चलते हैं, हिंदू मुस्लिम एकता रखते हैं, भाईचारा बढ़ाते हैं और भाजपा सिर्फ नफरत फैलाती है, हिंदू मुस्लिम धर्म के नाम पर ठगती है। देश धसता चला, प्रदेश धसता चला जा रहा, हम लोग गरीब होते चले जा रहे हैं। स्थिति दिन ब दिन बिगड़ती चली जा रही, धर्म के नशे में लोगों को फंसा रहे हैं। और हमारे अखिलेश यादव जी पढ़े लिखे हैं, सबकी बात सोचते हैं, किसानों की बात करते हैं, बुजुर्गों की बात करते हैं, पढ़े लिखे सबकी साथ सबका विकास की बात करते हैं।
तो समाजवादी पार्टी के जो समर्थन में जो लोग आ रहे हैं उनका साफ तौर पर कहना है कि समाजवादी पार्टी ही सबका साथ और सबका विकास कर सकती है और भारतीय जनता पार्टी के जो दावे हैं, जो वादे हैं, वो खोखले हैं। शायद यही वजह है कि चिंकू यादव के साथ जन जन समर्थन डुमरियागंज विधानसभा सीट पर उतर चुका है और अपना कारवां बढ़ाने के फिराक में चिंकू यादव दिन रात लगे हुए हैं। कैमरा पर्सन मान यादव के साथ Hemant Singh, news world India, Siddharthnagar.